Hey guys, welcome to my channel. आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। तो फाइनली Box Office इंडिया से भी बाहुबली 2 टूट चुका है और Pathaan बन गई है हाईएस्ट ग्रॉसिंग हिंदी फिल्म। जी हां दोस्तों, ये हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म बन गई है, बाहुबली 2 को बीट कर दिया है। हालांकि प्रोड्यूसर के हिसाब से और तरन जी के हिसाब से यानी कि ऑफिशियल ये बहुत पहले बीट हो चुका है, लेकिन सबसे बड़ी वेबसाइट ट्रेड की दोस्तों Box Office इंडिया से भी आज टूट चुका है बाहुबली 2। बाहुबली 2 ने दोस्तों 510 करोड़ 56 लाख कमाया था Box Office इंडिया से, और अभी Box Office इंडिया से दोस्तों हो गया है Pathaan 511 करोड़ 35 लाख। तो फाइनली दोस्तों Box Office इंडिया से भी बाहुबली टूट चुका है और हर जगह से Pathaan टॉप पे है, यानी नंबर 1 है। टोटल कितना बिजनेस हुआ है दोस्तों, इसके बारे में बात करते हैं। संडे को 2 करोड़ 55 लाख इस फिल्म का बिजनेस हुआ। मंडे को मैंने बताया था 90 लाख आएगा, लेकिन 75 लाख आया। और आज ट्यूसडे है दोस्तों और आज होली है, तो आप सभी को हैप्पी होली, होली की बहुत सारी बधाई, शुभकामनाएं। हैप्पीली आप लोग होली खेलें और अपनी ज़िंदगी को रंगारंग करें और खुशियां लाएं दोस्तों। तो आप सभी को होली की बहुत सारी शुभकामनाएं, हैप्पी होली। और कल भी होली है दोस्तों, और आज भी पता नहीं ये होली है या प्रॉपर होली या नहीं है, मुझे नहीं पता है, लेकिन आज भी होली जैसा ही है। और आज ये फिल्म 1 करोड़ कमाने जा रही है, 1 करोड़। आज ये फिल्म 1 करोड़ कमाने जा रही है, यानी टोटल हो जाएगा 42 दिनों में 518 करोड़ 5 लाख हिंदी लैंग्वेज से 42 दिनों में हिंदी वर्जन से ये फिल्म 518 करोड़ 5 लाख हो जाएगा। और ऑल इंडिया यानी ये फिल्म तमिल तेलुगु में डब हुई है, तो डब से ये फिल्म साढ़े अठारह उन्नीस करोड़ कमाई, यानी टोटल हो जाता है 536 करोड़ 50 लाख ऑफिशियली दोस्तों ये फिल्म कमा चुकी है। 390 करोड़ ये फिल्म ओवरसीज से कमाई है लाइफ टाइम। और ये फिल्म पाकिस्तान में रिलीज नहीं हुई है, बांग्लादेश में रिलीज नहीं हुई है, और ये 390 करोड़ ओरिजिनल हिंदी लैंग्वेज में कमाई है दोस्तों, जो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। यानी कि ये फिल्म बाकी अलग-अलग भाषाओं में डब नहीं हुई है, ओरिजिनल हिंदी लैंग्वेज में ये फिल्म कमाई है 1000 करोड़ वर्ल्ड वाइड, और टोटल हो गया है 1037 करोड़। कितना हैप्पी है दोस्तों कि Shahrukh Khan ने एटीजी फिर से दे दिया है, यानी all time blockbuster, all time grosser दोस्तों बन गई है Pathaan बाहुबली 2 को बीट करके। और दंगल को भी ये बहुत पहले बीट कर चुकी थी, जो कि बॉलीवुड में सबसे ज्यादा कमाने वाली फिल्म थी दंगल, उसे बीट कर दी। और साउथ की फिल्म हिंदी में सबसे ज्यादा कमाई थी दोस्तों बाहुबली 2, उसे भी बीट कर दी है। कल दोस्तों एक नई फिल्म रिलीज हो रही है रणबीर कपूर की, तू झूठी मक्कार, जिसे वाई आर एफ डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। मुझे लगता है कि कलेक्शन गिरेगा और कल मुझे लगता है ये फिल्म 70 लाख, 65 लाख, 80 लाख ऐसे ही कुछ कमाएगी, 75 लाख के आसपास। और उसके बाद देखते हैं फिल्म कितने दिनों तक और चलती है और इसका लाइफ टाइम क्या दो पाँच सौ तीस पैंतीस होगा या 530 करोड़ तक ये पहुंचेगी। दोस्तों रिकॉर्ड तो टूट चुका है, अब Pathaan नया रिकॉर्ड बना रही है। आप कमेंट करके बताएंगे कितना हैप्पी हैं और FF NEWS देखते रहें। लाइक सब्सक्राइब करना दोस्तों बिल्कुल ना भूलें। Take care.